वेलकम टू मास्टर मैंड अवजीके एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है मास्टर मैंड अवजीके में अपसे इस चैनल के माध्यम से केंदर सरकार या राज सरकार से जो भी नई भरती आती है उसके बारे में ताजा अपडेट आप लोग को प्रोवाइड कराया जाएगा कोशिस रहेगा फ्रेंज इस चैनल के माध्यम से जो भी भरती के समंधित आपको जनकारी दी जाओ बिल्कुल ऑथेंटिक हो सही और सटिक हो और सबसे पहले आप लोग को मिले ठेंज तो जो भी अस्टुडेंट इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा आपको महत्पुन वीडियो का नोटिकेशन समय से मिलता रहेगा ठेंज तो जब भी अब कोई भी बहाली आएगी तो आपको सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से जनकारी दी जाएगी इसलिए आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें आज के वीडियो में आपको देखें मैं आप लोग को बताते हैं जो बिजली व्युहाग से 26 पदों पर बहाली आई थी वह आपका अप्रेल के पहले आए थी ठीए यह भरती जो फ्रेंस कुछ तकनीकी कारण से यह अस्थागित कर दिया गया था जब यह बहाली आए थी फ्रेंस तो उसका आउनलाइन आवेदन का डेट भी घोशित कर दिया गया था उस समय इसका आउनलाइन आवेदन का तिथी जो एक अपरेल से लेकर के तीस अपरेल तक निर्धारित किया गया था ठीए फ्रेंस लेकिन जब अस्थागित हो गया था तो अब फ्रेंस उसी बहाली के बारे में जो नया आप इन टीथी की बात कि जाए तो 15 जूलाई तक निर्धारित की गई है ठीए फ्रेंस तो जो भी इच्छुक महिलाएं वंपूरुस अभ्यारती है अगर आउनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो 15 जूलाई के पहले आउनलाइन आवेदन जरूर करें आउनलाइन आवेदन के है ठीए फ्रेंस तो मेरे ख्याल से यहां तक आप लोग समझ गे होंगे कि बिजली विभागवे 2610 पदों पर बहाली आई हुई है और इसका जो आउनलाइन आवेदन के परकिरिया शुरू हो चुका है 15 जूलाई 2000 जो इस तक निर्धारित की गई है ठीए ठीए फ्रेंस च आपका जूनियर एलेक्ट्रिकल इद्टिनियर पर टोल चालीस पर और चालीस पर पर में और सबसे ज्यादा पर कैसं तो आपका सबसे 10 सब्सक्राइब करते हैं जो इस फॉर्म को भर सकते हैं अगर जो आप गौत हैं इसके लिए क्या है इंजिनेरिंग में डिपलोमा होना चाहिए ठीक है अगर इंजिनेरिंग में आ डिपलोमा की हुए है तो यह पत के लिए आप online आवेदन कर सकते हैं वही बात है फ्रेंस clerk और store assistant clerk और store assistant के लिए मान्यता प्राप्त से वीवी से क्या graduate होना चाहिए ठेंस clerk और store assistant का seat कितना है यहाँ पर देख सकते हैं यह आपका था junior electric engineer का 40 पत था और clerk और store assistant का कितना है फ्रेंस तो 230 पत है प्राप्तिवी से graduate होना जरूरी है और junior accounts color का 300 पतों पर बहाली है अभी मैंने देखा 300 इसका total seat है इसके लिए commerce से graduate फ्रेंस तो जो भी student commerce से graduate क्यों हो है वो junior accounts color के के लिए online आवेदन कर सकते हैं इसके शंख्या कितने पतों की तो ध्यान रखेगा आगे देखते है फ्रेंस असिस्टेंट एक्जिकेट्टिव इंजिनियर इसके लिए क्या है फ्रेंस तो इसके लिए सभी युवा जो इलेक्ट्रिकल ठीकल और एलेक्ट्रोनिक्स इंजिनिरिंग में इसके लिए बीटे किये हुए है वो ऑनलाइन इसके लिए अवेधन कर सकते हैं और सबसे ज्यादा पद है किसके लिए फ्रेंस तो टेक्निशियन ग्रेट 3 इसके लिए टोटल कितना है तो 2000 पदों पर यह बहाली है और इसके लिए योगता क्या मांगा जा रहा है फ्रेंस तो दसमी पास होना चाहिए और साथ में एक्रेट्रेड में इसकेिल ब्युलाइव को इसके लिए अगर टेक्शियन के लिए जो फॉँब भरना चाहते हैं तो उनको क्या है योगता क्या है योप Härस होना चाहिए और साथ में एट्रेंस स्टुलाइवाइन को STUDENT Calling Donc आपका योगता क्या है वो भी आपको जनकारी दे दी अब देखे सैल्री के अगर बात करते है तो सैल्री देखे इस पर अच्छा खासा सैल्री है जो जूनियर एलेक्ट्रिकल इंजिनियर उसको फ्रेंज आपका 25,900 से लेकर कितना 48,900 इतना तक है कलर को स्टोर असिस्टेंट के कितना है 92 इसलिकर 15,500 है जुनियर अकंट कलर्ज के कितना है 92 से 15,500 तक है वह कितना इशियनुट्रेंट एक्सकियिटेइंगे का कितना फ्रेंस 36,500 कैप की इनकी सैल्री मिलेगी ठीड़्िया मेरे हिसाब सब्रेंस आपको इस बहाली के बारे में कारी मिल गई होगी कि अगर जो महला और पुरुस अभिहारति इस पद के अदसार से आपके पास योगता है और और आवेदन करना चाहते हैं तो आपका आपका आवेदन की अंतिमति थी 15 जुलाई से पहले आप लोग आवेदन कर सकते हैं अगर अपने से खुद ऑनलाइन करने में समस्या हो रहे आपना क्वालिक्वेशन बताएगा वो खुद बता देगा फ्रेंस कि आप इस फॉर्म को भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं थे फ्रेंस तो इसी तरह